Hello guys, welcome back to my YouTube channel UP to UK. और उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे। <clears throat> क्या SHORTAGE OCCUPATION LIST से सीनियर केयरर और केयरर वीज़ा के जो जॉब कोड हैं वो हट गए हैं? 6145 और 6146 जो केयर वीज़ा के जॉब कोड है, क्या वो यूके गवर्नमेंट ने हटा दिए हैं अपनी वेबसाइट से? आ, क्या वो SHORTAGE OCCUPATION LIST से हट गए हैं? इसके बारे में हम बात करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों की क्वेरीज आ रही है इस बारे में कि, कि भाई हट गया है। और हम इस वीडियो में बात करेंगे क्या आप जो है कॉस और वीज़ा के बारे में जो डाउट है कि 11 मार्च से पहले क्या होना चाहिए, वीज़ा के लिए अप्लाई होना चाहिए, कॉस आ जाना चाहिए, क्या आपके जो डाउट है उसको मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है वीडियो को, पूरा एंड तक देखना है। बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए उनको बता दूं, मेरा नाम Vivek Masih है, मैं यूपी इंडिया से बिलोंग करता हूँ। इस टाइम यूके में हूँ गाइस। आप लोग के लिए एक Telegram चैनल भी बनाया हुआ है जिसमें स्पॉन्सरशिप जॉब्स पोस्ट करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप लोग प्लान कर रहे हो किसी भी कंट्री में स्टडी के लिए, या आपके अंदर डाउट है, आप सोच रहे हो कौन सी कंट्री जाना चाहिए, या आपके मन में डाउट है कौन सी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी चाहिए, आपके मन में डाउट है कौन सा कोर्स सेलेक्ट करना चाहिए, आपको सारे डाउट्स आपके जो है वो क्लियर हो जाएंगे। आपको सिंपली क्या करना है, आपको मेरी जो वेबसाइट है उसमें जाके अपना फॉर्म फिल करना है। आपको फॉर्म दिख रहा है स्क्रीन पर, ये फॉर्म है, आपको सिर्फ फिल करना है और सबमिट कर देना है। मेरी जो टीम है वो आपसे कांटेक्ट करेगी। आपका जो भी क्वेरी होगा, लाइक यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है, सिलेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है, कंट्री सिलेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है, कोर्स सिलेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है, या कोई भी क्वेरी है आपकी, या आपको देखना है कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो, तो आप कोई सी भी क्वेरी हो, आप जो है अपनी क्वेरी डाउट जो है क्लियर कर सकते हो, अपनी क्वेरीज क्लियर कर सकते हो। सिंपली फॉर्म सबमिट कर देना है। आइल्स की प्रिपरेशन, कोई एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, उसमें हेल्प चाहिए आपको, तो सारी हेल्प आपको मिलेगी। सिर्फ फॉर्म फिल करके आपको सबमिट करना है, मेरी टीम आपसे खुद कांटेक्ट करेगी और कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, ठीक है गाइस। तो चलिए टॉपिक पर आते हैं। क्या SHORTAGE OCCUPATION LIST, आपको सबको पता है SHORTAGE OCCUPATION LIST क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। SHORTAGE OCCUPATION LIST क्या होती है। पेड SHORTAGE OCCUPATION LIST होती है जो कि बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में जॉब्स होती हैं यूके के अंदर, ठीक है, और उनको SHORTAGE OCCUPATION LIST में डाला जाता है और उनकी जो सैलरी है वो भी कम रखी जाती है ताकि जो है ईजिली एम्प्लॉयर हायर कर सके इसमें, ठीक है। अभी लोगों ने रिसेंटली आफ्टर लाइक कोविड के आसपास इन लोगों ने ये केयर वर्कर्स जो हैं, सीनियर केयर और केयर वर्कर्स को SHORTAGE OCCUPATION LIST में डाला था, जिसके बाद लास्ट ईयर और उससे लास्ट ईयर 2022 और 2023 में इसका बहुत ज़्यादा लोग आए, अब्यूज़ हुआ, और जिसकी वजह से अब इन लोगों ने एक न्यू चेंज कर दिया है। वो न्यू क्या चेंज हुआ है, वो ये हुआ है कि अब जो है केयरर और सीनियर केयर वर्कर अपने डिपेंडेंट्स को नहीं लेकर आ सकते हैं, ये आपको सबको पता है। इलेवेंथ ऑफ मार्च से आप अगर इस वीज़ा कैटेगरी में आएंगे तो आप अपने डिपेंडेंट्स को नहीं लेकर आ सकते हैं। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा डाउट है कि भाई इलेवेंथ मार्च से पहले पहले लाइक टेंथ ऑफ मार्च तक हमारा कॉस आ जाना चाहिए या हमें वीज़ा के लिए अप्लाई कर देना है। तो ये बारे में हम मैं बात करूंगा आगे जाके। पहले हम बात कर लेते हैं कि SHORTAGE OCCUPATION LIST जो है क्या वो उसमें से 6145 और 6146 जो जॉब कोड है वो हटा दिए गए हैं। तो मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोलूँगा, या मैं आप लोगों से ये बोलूँगा कि जब भी आप कोई भी रूमर सुनते हो या कोई भी बात ऐसी सुनते हो कि ऐसा हुआ है, आपको किसी पे भी बिलीव नहीं करना है, not even me. आपको सिंपली क्या करना है, आपको जाके चेक करना है यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पर। जो कुछ भी हम लोग इन्फॉर्मेशन देते हैं या कोई भी कुछ बताता है, अगर यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पर वैसा नहीं है तो आप चाहे कोई भी कुछ भी बोले, आपको ट्रस्ट नहीं करना है, ठीक है। मैं आपको ये बात बहुत पहले से बोलता हूँ, हम भी ह्यूमन है, हमसे भी गलती हो सकती है, लेकिन आपको क्रॉस चेक ज़रूर करना है यूके की गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जाकर, ठीक है। तो मैं आपको तो मैं आपको यूके गवर्नमेंट वेबसाइट पर जाकर ही दिखाऊंगा कि जो SHORTAGE OCCUPATION LIST है, अब ये लोग इस अनाउंस करा था होम मिनिस्टर ने कि उसको स्क्रैप कर देंगे और उसके बाद न्यू लिस्ट आएगी, उसका नाम भी चेंज हो जाएगा। लेकिन अभी SHORTAGE OCCUPATION LIST आपको जैसा कि स्क्रीन पर दिखाऊंगा वो अभी भी यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पर है। और क्या उसमें सीनियर केयर और केयर वर्कर के जो जॉब कोड है उसमें अवेलेबल है या नहीं है, चलिए हम देखते हैं। देखिए आपको दिख रहा होगा skilled worker visa shortage occupation updated seventh of August 2023। तो 7 अगस्त को ये 2023 को अपडेट हुआ था, उसके बाद से अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब जब हम नीचे जाएंगे, इसमें ये सारे जॉब कोड हैं, इसमें 1181, 11, 1242, 2111, 2112, ये सारे हैं। हमको देखना है हमारा जो 6145 और 6146, क्या वो जॉब कोड अभी भी अवेलेबल है या नहीं है इसमें। ये देखिए 6145 care workers and home care private household और इंडिविजुअल्स, और 6146 senior care workers all jobs. तो ये अभी भी अवेलेबल है SHORTAGE OCCUPATION LIST में, ठीक है। तो ये मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूँ, आपको यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको ये तो बिल्कुल दिमाग से निकाल देना चाहिए कि ये जो है हट रहा है, ये बिल्कुल भी नहीं हट रहा है। सिर्फ जो चेंज हो रहा है उसमें यह है कि डिपेंडेंट्स जो है उन्होंने बंद कर दिए हैं इलेवेंथ ऑफ मार्च से, ठीक है। इसमें हम सैलरी की बात करें तो जो 6145 है और इस जॉब कोड में आपको जो सैलरी है थ्रेशोल्ड सैलरी वो 20,960 अभी भी इन लोगों ने उतनी रखी है, या फिर आपको 10.75 पाउंड पर आवर मिनिमम मिलना चाहिए। ये इसकी जो रिक्वायरमेंट है ये आपके एम्प्लॉयर को फुलफिल करनी पड़ेगी अगर वो आपको कॉस्ट इशू करता है तो, ठीक है। जो 38,000 है, 29,000 है, ये सब कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको जो कॉस्ट में twenty thousand nine hundred sixty अगर आप six one four five six one four six code के लिए अप्लाई कर रहे हो तो इतनी आपको मिनिमम सैलरी मिलनी चाहिए अभी के लिए, ठीक है। अभी जो इसमें ये लोग अपडेट करेंगे, नेक्स्ट जो चेंज करेंगे वो करेंगे स्प्रिंग के बाद, जो कि स्प्रिंग के बाद मैं समझता हूँ फर्स्ट ऑफ अप्रैल के आसपास जो है इसमें चेंज आएगा। अभी इसमें कोई भी ऐसा चेंज नहीं है। अगर आपका इससे पहले कॉस्ट इश्यू होता है तो आपको इतनी सैलरी के अंदर आपको जो है वीज़ा मिल जाएगा, ठीक है। अब जो कि <clears throat> मैंने आपको ये क्लियर कर दिया है, मैंने आपको दिखा भी दिया कि जिसमें सैलरी है वो भी twenty thousand nine hundred sixty है, पहले ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास थी, इसको बढ़ा के इन लोगों ने ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी। अब जो है अप्रैल में मुझे लगता है कि चार सौ पाँच सौ पाउंड या हज़ार पाउंड और इसमें इंक्रीमेंट कर देंगे सैलरी थ्रेशोल्ड में, इतनी चाहिए होगी क्योंकि पे रेट एक पाउंड से बढ़ रहा है, एक पाउंड कुछ पेंस बढ़ रहा है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से, तो उसको थ्रेशोल्ड सैलरी को थोड़ा सा बढ़ा देंगे, लेकिन थर्टी एट थाउजेंड नहीं होगा केयर वर्कर्स के लिए। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिंगल आने का प्लान कर रहे हो तो आप डेफिनेटली इस वीज़ा में आ सकते हो, ठीक है, क्योंकि सिर्फ डिपेंडेंट्स बंद किए हैं, थ्रेशोल्ड सैलरी में इंक्रीमेंट इसमें नहीं हुआ है, आपने देख लिया है। और आगे जो अपडेट आएगा कितनी कर दी है वो भी मैं आपको मैं दूंगा, और लेकिन वो 500 से 1000 पाउंड के आसपास ही मैं समझता हूँ इतना इंक्रीमेंट ये लोग 1000 पाउंड के आसपास इंक्रीमेंट करेंगे थ्रेशोल्ड सैलरी में, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ जो डाउट है सबसे ज़्यादा कि भाई ये जो इलेवेंथ ऑफ मार्च से डिपेंडेंट्स बंद कर दिए हैं केयर वर्कर्स के लिए सिक्स वन फोर फाइव और सिक्स वन फोर सिक्स कोड के लिए, इसमें क्या हम टेंथ ऑफ मार्च को अगर कॉस आ जाता है तो हमको क्या आ, हम वीज़ा कभी भी अप्लाई कर सकते हैं? तो मैं इसका डाउट क्लियर कर देता हूँ। देखो, अगर टेंथ ऑफ मार्च को अगर कॉस आ जाता है आपको, बेटर है आप टेंथ ऑफ मार्च को ही अप्लाई कर दो वीज़ा के लिए, ठीक है, बिल्कुल भी डिले नहीं करना है। इफ इन केस ऐसा कोई भी कोई भी कहीं पर भी नहीं लिखा है यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पर कि आपको जो इलेवेंथ ऑफ मार्च अगर आपको कॉस आ जाता है और आप बाद में भी अप्लाई कर सकते हो और आपको डिपेंडेंट मिल जाएगा, या फिर आपको टेंथ ऑफ मार्च को ही अप्लाई करना है वीज़ा, कॉस इशू हो गया है आपका पहले या टेंथ ऑफ मार्च को इशू हो गया है, लेकिन आपको कॉस वीज़ा के लिए अप्लाई करना है इलेवेंथ ऑफ मार्च से पहले पहले, तभी डिपेंडेंट मिलेगा, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। लेकिन उन्होंने ये बोला है कि इलेवेंथ ऑफ मार्च से जो भी न्यू एप्लीकेंट्स अप्लाई करेंगे उनका डिपेंडेंट वीज़ा नहीं मिलेगा। तो बेटर ये है कि आपको अगर दस को नौ को कॉस मिल जाता है तो सेम डे ही आपको वीज़ा के लिए अप्लाई कर देना है अगर आपको डिपेंडेंट्स के साथ आना है, ठीक है। तो ये डाउट आप लोग बिल्कुल बिल्कुल क्लियर कर लीजिए और किसी के भी बात मत सुनिए। अगर आपको कॉस मिल रहा है आप सेम डे वीज़ा के लिए अप्लाई कर देना, ठीक है, क्योंकि इंडिया में अगर आपको कॉस मिल रहा है नौ दस बजे, सपोज करो आपको शाम को मिल रहा है पाँच बजे छः बजे, तो आपको जो इंडिया का टाइम नहीं देखना है, आपको यूके का टाइम देखना है, यूके में क्या टाइम हो रहा है, ठीक है। आपके पास इनफ टाइम होगा। अगर आपको शाम को भी कॉस इश्यू होता है आप सेम डे जाके अपना वीज़ा के लिए फाइल लगा दो अगर आपको डिपेंडेंट्स के साथ आना है, ठीक है गाइस। तो ये सारे डाउट्स थे और बहुत सारे रूमर्स थे कि शॉर्टेज OCCUPATION LIST से ये दोनों कोड भी हटा दिए गए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और ना ही मुझे लगता है कि ये लोग हटाएंगे आगे।
बिल्कुल भी नहीं हटाने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ थोड़ी सी सैलरी थ्रेशोल्ड जो है वो उसमें बढ़ा देंगे, बस डिपेंडेंट इन लोगों ने इस वीज़ा में अभी के लिए बंद कर दी है, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगा गाइज। अगर हेल्पफुल रहेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.